अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। तो आज मैं फिर से हाज़िर हूँ एक नए ब्लॉग के साथ। तो आज हम बनाएंगे बड़े के पाए, Winter special बड़े के पाए। सर्दियों में खाने का मज़ा बहुत आता है और बहुत ही फ़ायदेमंद भी होते हैं पाए। तो इसलिए चलते हैं आज हम पाया बनाते हैं। आप लोग हमारी रेसिपी ट्राई करिएगा, इंशाल्लाह आप लोगों को बहुत पसंद आएगी। तो सबसे पहले हमने पाए को अच्छे से वॉश कर लेना है, ताकि देखो आप बिल्कुल अच्छे से हमारा पाया वॉश हो गया है, इसमें कोई भी गंदगी नहीं लगी हुई है। तो सबसे पहले पाए को अच्छे से वॉश करना है। उसके बाद में हमने ले लिया है एक कुकर और सारे पाए को हमने कुकर में रख दिया है। ये हमारा एक पाया है, आप जितना भी चाहें तो उस हिसाब से आप बाकी सारी चीज़ों की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं जो हम मसाले यूज़ करेंगे। तो इस तरह से हमने एक पाया यूज़ किया हुआ है और हम इसमें पानी शामिल करेंगे एक लीटर। तो सबसे पहले हम इसमें कुछ खड़े मसाले शामिल कर देंगे, एक बड़ी इलायची, एक बादियान का फूल और आप छः से सात लौंग शामिल कर सकते हैं। और साथ में हमने दालचीनी का टुकड़ा एक इंच शामिल किया हुआ है और थोड़ी सी काली मिर्च शामिल कर दी है हमने इसमें बारह से पंद्रह। और हमने साथ में शामिल कर दिया है वन टीस्पून भर के नमक, वन टीस्पून हल्दी पाउडर शामिल कर दिया है, टू टीस्पून हम इसमें खड़ा धनिया शामिल करेंगे। और उसके बाद में हम जब हमारा ये पाया पक जाएगा तो हम इसको छान लेंगे, ताकि ये जो खड़े मसाले हमने शामिल किए हैं तो ये बाहर निकल जाएं। ऐसे फिर इनका यूज़ हो चुका है तो फिर ये मुंह में आएंगे तो अच्छा नहीं बनेगा, टेस्ट नहीं आएगा। तो हम ये सारे खड़े मसाले निकाल देंगे। तो इस तरह से हमने इसमें पानी शामिल कर दिया है एक लीटर के करीब और हम इसको अब ढककर कुक करेंगे। कम से कम हम इसको 45 से 50 मिनट के लिए लो फ्लेम पे रख देंगे और ये आराम से कुक होता रहेगा। तो ये देखिए हमने इसको गैस पे चढ़ा दिया है और अब हम इसको लो फ्लेम पे कुक करेंगे। तो पहले हम इसको हाई फ्लेम पे थोड़ा पानी गर्म हो जाने देंगे, उसके बाद में हम इसको लो फ्लेम कर देंगे। तो ये हमारा Paya masala था, हमने ले लिया है two teaspoon, one teaspoon red chilli powder ले लिया है, ये हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर ले लिया है क्योंकि हल्दी हमने पहले से उसमें शामिल की हुई है, और वन टीस्पून धनिया पाउडर ले लिया है क्योंकि धनिया भी हमने उसमें शामिल की हुई है, तो धनिया कम ही यूज़ करना है यहाँ पर। तो अब इस तरह से हमने इसको अदरक लहसुन का पेस्ट हम इसमें शामिल कर लेंगे टू टीस्पून, और वन टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट हमने उसमें भी शामिल किया हुआ है जो हमने उसमें कुक होने के लिए रखा है। तो इस तरह से हमने अदरक लहसुन का पेस्ट भी ले लिया है और अब हम इसमें पानी शामिल करके इसका एक अच्छा सा घोल बना लेंगे। हमने इसमें हाफ़ टी स्पून नमक शामिल कर दिया है क्योंकि नमक भी उसमें पहले से शामिल है। तो यहाँ पर मसालों को बहुत ध्यान से लेना है, बहुत ज़्यादा नहीं लेना है, नहीं तो फिर ज़्यादा हो जाएगा। नमक है और हल्दी है, उसका ख़ास करके ध्यान रखना है। तो इस तरह से हमने पानी डाल के इसको एक अच्छा सा घोल बना लेना है मसालों को, ताकि जब हम मसाले Oil में शामिल करें तो मसाले हमारे जले ना। तो इस तरह से आप देखें, बस इतनी कंसिस्टेंसी रखनी है और एक बैटर तैयार कर लेना है। तो अब हम चलते हैं, हमारे लगभग 50 मिनट हो गए हैं और हम उसको चेक कर लेंगे सबसे पहले। तो गैस की फ्लेम को हमने ऑफ़ कर दी है और ये हो गया है ठंडा, इसकी सीटी भी निकल चुकी है। अब हम इसको खोल कर देख लेंगे कि कैसा बना है, पाया हमारा अच्छे से गल गया है या नहीं। तो आप देख रहे हैं इसमें काफ़ी जो ये शोरमा है ये हमारी यूज़ में आ जाएगा, इसको बिल्कुल भी फेंकना नहीं है। और गोश्त को हम पहले किसी छन्ने में छान लेंगे। तो हमने चेक कर लिया है और ये अच्छे से गल चुका है। तो अब हम चलते हैं, इसको पहले छान लेंगे, इसके पीसेस अलग कर लेंगे और शोरमा अलग कर लेंगे। तो इस तरह से हमने एक बर्तन के ऊपर रख लिया है छन्ना और हमने इसमें पलट देना है कुकर को। तो पहले हम पानी जो छानेंगे वो सब नीचे सेफ हो जाएगा और इस तरह से हमने सारे गोश्त को ऊपर निकाल देना है। और जो इसमें खड़े मसाले हैं वो हम मसालों को अलग कर देंगे, पीसेस को अलग कर लेंगे और वो खड़ा मसाला जो है उसको फेंक देंगे। तो इस तरह से अब हमने एक कुकर ले लिया है और कुकर को हम अच्छे से गर्म कर लेंगे। तो अब हमने इसमें शामिल कर देना है Oil. ज़रूरत के हिसाब से Oil हम बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं कर रहे हैं क्योंकि ऑलरेडी वो बहुत चिकना होता है। तो इसलिए हमने फिर Oil अच्छे से गर्म होने के बाद हमने इसमें कटी हुई एक एक Onion शामिल कर दी है। इसको Onion को हमने अच्छे से ग्रेट कर लिया था, इसका पेस्ट बना के हमने इसमें शामिल कर दिया है। इसको हम अच्छे से भूनेंगे, कलर बदल जाने तक, हल्का सा पिंकिश कलर आ गया है। अब हम इसमें शामिल कर देंगे जो मसाले हमने निकाल के रखे थे पानी में मिक्स करके, वो हम शामिल कर देंगे और हम इस इन मसालों को भी साथ में अच्छे से भून लेंगे ताकि मसालों का कच्चापन निकल जाए। हमने पानी इसलिए पहले शामिल किया हुआ था ताकि मसाले जले ना। हम इसमें थोड़ा सा पानी और शामिल कर देंगे अपनी ज़रूरत के हिसाब से और इसको अच्छे से भून लेंगे। जैसे ही ये Oil सेपरेट हो जाएगा हम इसमें शामिल कर देंगे गोश्त जो हमने पाए को हमने जो बॉयल करके रखा हुआ है वो पाया शामिल करके हम इसको दो से तीन मिनट के लिए पायों के साथ, मसालों के साथ हम अच्छे से भून लेंगे। और इस तरह से पाए भी हमारे अच्छे से भून चुके हैं। अब हम इसमें शामिल कर देंगे जो हमने पाए का शोरबा निकाल के रखा था, उसको हमने अच्छे से छान लिया था। तो जब हमने उसको छाना था तो उसमें बिल्कुल भी खड़े मसाले नहीं गए हैं और हमने पीसेस को भी अलग कर लिया था। तो जो खड़े मसाले थे वो हमने फेंक दिए हैं। और इस तरह से हमने, आप देख रहे हैं, हमारा पाया अच्छे से गल भी चुका है। और अब हम इसमें शामिल कर देते हैं शोरमा जो हमने छान कर रखा हुआ है, उसको हम इसमें शामिल कर देंगे और हम इन चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे इस पाए को इस शोरमे के साथ। तो इससे बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट आएगा हमारे पायों का। और अगर पा, पानी आपको कम लगता है तो आप इसमें गर्म पानी यूज़ कर सकते हैं, ठंडा पानी यूज़ मत करिएगा, ठंडे पानी से टेस्ट फिर ख़राब हो जाएगा। तो अगर आपको पानी ये वाला कम लगता है तो आप तब गर्म पानी यूज़ कर सकते हैं थोड़ा ग्रेवी बढ़ाने के लिए। वैसे हमारा परफेक्ट है, आप देख सकते हैं। तो इसलिए हमने इसको अब अच्छे से ढक देना है और ढककर हम इसको पाँच से सात मिनट के लिए फिर हम सीटी लगा देंगे और कुक होने देंगे। तो तकरीबन सात से आठ मिनट हो गया है और अब हमने गैस को ऑफ़ कर दिया था। इसकी सीटी बिल्कुल निकल चुकी है। तो आप देख सकते हैं कि कितना बढ़िया सा हमारे पायों का कलर आया हुआ है। अब हम इसको चेक कर लेंगे एक बार। देखिए आप कितना लजीज पाया तैयार हो गया है और बहुत ही कम टाइम में बहुत ही आसानी से पाया बनकर रेडी हो जाता है। तो अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे तो video को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। आप इसको हरा धनिया से हमने गार्निश कर लेना है और फिर हम इसको अच्छे से सर्व कर लेंगे। तो आप देख रहे हैं कितना बढ़िया सा पाया हमारा बनकर रेडी हो गया है। तो video प्लीज़ लाइक ज़रूर किया करें आप लोग। रेसिपी पसंद आए तो आप अपने फैमिली फ्रेंड्स में video को शेयर कर सकते हैं। तो इस तरह से पाए आप इंजॉय कर सकते हैं नान के साथ या फिर चपाती रोटी के साथ, जैसे आप इंजॉय करना चाहें। तो हम आपके लिए एक फिर नए ब्लॉग में एक नई रेसिपी के साथ फिर हाज़िर होंगे इंशाअल्लाह। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।